बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is hepatobiliary system. तो जो हेपेटोबिलरी सिस्टम है इसमें मेनली gallbladder के डिजीज़ को हम डिस्कस करने वाले होते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। gallbladder के दो ही डिजीज़ है, गाल स्टोन है और गाल स्टोन की वजह से इन्फ्लेमेशन हो जाएगी कोलिसिस्टाइटिस। सीबीडी के भी दो ही डिजीज़ है, सीबीडी के अंदर स्टोन आ जाएगा तो उसको बोलते हैं कोलिडोकोलिथियासिस और उसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हो जाएगी तो उसको बोलते हैं कोलेंजाइटिस। ओके, एक बात रट्टा मार लेना कि गाल स्टोन है या सीबीडी है, इनमें राइट अपर क्वाड्रेंट में आपको पेन शेन देखने को मिलता होता है। स्टोन्स की वजह से बिलियरी कॉलिक पेन होता है, इन्फ्लेमेशन की वजह से कांस्टेंट पेन होता है। gallbladder के अंदर कोई डिजीज़ है तो उसमें जॉन्डिस रिलेटिवली कम होता है unless and until gall stone Mirizzi syndrome ना करवा दे। मिरिजी सिंड्रोम का मतलब है कि जो गाल स्टोन है gallbladder के अंदर वो सिस्टिक डक्ट के अंदर हो और वो ऑब्स्ट्रक्ट कर दे कॉमन हिपैटिक डक्ट को या सीबीडी को, यानी स्टोन gallbladder के अंदर है लेकिन बाहर से वो सीबीडी को या कॉमन हिपैटिक डक्ट को बंद कर दे तो उसकी वजह से जॉन्डिस होगा, उसको बोलते हैं Mirizzi syndrome. Normally gall stone या कोलिसिस्टाइटिस की वजह से जॉन्डिस नहीं होता, लेकिन जो सीबीडी स्टोन्स की वजह से या इन्फ्लेमेशन की वजह से जॉन्डिस होता है। यानी जो gallbladder के जो डिजीज़ है, जो गाल स्टोन है, इसमें मेनली आपको जो प्रेजेंटेशन देखने को मिलती है बिलियरी कॉलिक देखने को मिलता है, उसमें पाँच एफ होते हैं, फैट, फोर्टी, फर्टाइल, फीमेल, फ्लैचुलेंट। ये आपको फाइव एफ रिस्क फैक्टर देखने को मिलते हैं। तो रिकरेंट एपिसोड ऑफ बिलियरी कॉलिक की तो वो कोलिलिथियासिस है, गाल स्टोन है। और अगर राइट ट्राइड बन जाए, राइट अपर क्वाड्रेंट में पेन है, ठीक है, ओके, कांस्टेंट पेन है, कॉलिक की पेन ही है, ओके। और नॉर्मली जो gallbladder का पेन होता है वो बैक की तरफ रेडिएट करता है या शोल्डर की राइट शोल्डर टिप पे भी रेडिएट करता होता है, ओके। फीवर और ल्यूकोसाइटोसिस, फीवर और ल्यूकोसाइटोसिस आ जाए that means inflammation है, एक्यूट इन्फ्लेमेशन है। इसी तरह सीबीडी के अंदर अगर क्या हो, सीबीडी के अंदर आपको आपको क्या देखने को मिले, अपर एब्डोमिनल पेन देखने को मिले राइट अपर क्वाड्रेंट के अंदर और जॉन्डिस देखने को मिले, सिर्फ फीवर और ल्यूकोसाइटोसिस ना हो तो वो आ जाएगा सीबीडी स्टोन। लेकिन अगर आपको फीवर देखने को मिले, ओके, फीवर फीवर के साथ राइगर्स भी हो, फीवर हो, राइट अपर क्वाड्रेंट पेन हो और साथ जॉन्डिस हो, तो ये शार्को ट्रायड है, तो ये सीबीडी इन कोलेंजाइटिस में होता है। और दो चीज़ें ऐड कर दूँ शार्को ट्रायड के अंदर, लाइक आपका वो आ जाएगा कन्फ्यूजन है या अल्टर्ड मेंटल स्टेटस है, हाइपोटेंशन यानी शॉक है, तो altered mental status, shock, right upper quadrant pain, fever, jaundice, तो ये आ जाएगा रिनोल्ड पेंटाट। रिनोल्ड पेंटाट और शार्को ट्रायड दोनों किसमें होती है, एक्यूट कोलेंजाइटिस में होती है। ओके, दोबारा बता दो, gallbladder की दो ही डिजीज़ है, गाल स्टोन और दूसरा आपने पढ़ना है कोलिसिस्टाइटिस, जिसके लिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस अल्ट्रासाउंड होती है और जो ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस वो कोलिसिस्टेक्टमी होती है। हाँ, इन्फ्लेमेशन में आप इंटरवल कोलिसिस्टेक्टमी करते हैं, जिस तरह इंटरवल अपेंडेक्टमी होती है, चार से लेकर छः हफ्तों के बाद आप करते होते हैं। ओके, जबकि सीबीडी स्टोन्स या सीबीडी इन्फ्लेमेशन है उसके लिए जो इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस होती है वो ईआरसीपी होती है। जो ईआरसीपी है एंडोस्कोपिक रिट्रोग्रेड कोलेंजियोपैनक्रियाटोग्राफी, ये डायग्नोस्टिक भी होती है, थेरापेटिक भी होती है। ओके, ठीक हो गया। तो उम्मीद है कि आपको मैंने जो समरी दी है आपको समझ आ गई होगी।
ये जो डिजीज़ है कि अगर कोलीलिथियासिस है gallbladder के अंदर है तो उससे बिलियरी कॉलिक होगा, कोलिसिस्टाइटिस है इसमें कॉलिक पेन होगा, फीवर, ल्यूकोसाइटोसिस होगा। कोलिडोकोलिथियासिस में राइट अपर क्वाड्रेंट पेन और जॉन्डिस होगा, लेकिन अगर फीवर भी ऐड कर दूँ तो वो कोलेंजाइटिस हो सकता है। इनके लिए अल्ट्रासाउंड और कोलिसिस्टेक्टमी है, जबकि बाइल डक्ट के लिए ईआरसीपी और ईआरसीपी ही आप स्टोन्स को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इन सब की कंजर्वेटिव मैनेजमेंट भी तकरीबन सबकी सेम है, जो ऑलरेडी मैं आपको बताता रहता हूँ। सबसे पहले आपने हॉस्पिटलाइज करना होता है पेशेंट को, नंबर टू आपने रिससिटेट करना होता है, A B C D E को मेंटेन करना, airway, breathing, circulation, disability, exposure, इसको मेंटेन करना होता है। इसके बाद आपने क्या देना होता है, आपने निल पर ओरल, कुछ भी मुंह के रास्ते से नहीं देना होता, एनजी ट्यूब डालनी होती है टू डीकम्प्रेस the stomach, ये पॉइंट्स आ जाएंगे। आईवी लाइन लगा दी, आईवी फ्लूइड्स दे दिया, और आपने एनाल्जेसिक, एंटीबायोटिक, एंटीमेटिक आपने दे दिया, और आपने वाइटल्स को मॉनिटर किया। तो ये कंजर्वेटिव या रिससिटेशन प्रोसीजर होता है जो हर सर्जरी से पहले किया जाता है। बाकी gallbladder की जो सर्जरी होती है वो कोलिसिस्टेक्टमी होती है। और जो सीबीडी के केस में आप क्या करोगे, सीबीडी के केस में क्या करोगे आप, ईआरसीपी से पेपिला को काटोगे, उसको पेपिलोटमी कहते हैं। फिर स्फिंक्टर ऑफ ओडी को काटोगे, स्फिंक्टरोटमी कहते हैं। फिर स्टोन को रिमूव कर देंगे, मेन यही होता है। इसके अलावा पीटीसी से आप कोलिडोकोस्कोप भी पास कर सकते हैं, या आप कोलिडोटमी कर सकते हैं, कोलिडोकोटमी, कोलिडोकॉटमी यानी बाइल डक्ट में से ओपनिंग क्रिएट करना, वहाँ पे टी ट्यूब कोलेंजियोग्राम डाल देना, ठीक हो गया। और उसको तकरीबन निकालते हैं, तकरीबन चौदह दिन बाद निकाल देते हैं, ओके, यानी दो हफ्ते बाद निकालते होती है, ओके। वैसे निकालते तो वैसे चार से लेकर छः हफ्ते बाद है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। उम्मीद है कि सारी आपको मैंने तमहीद बांध दी है, कुछ हम एक्स्ट्रा पॉइंट्स कर लेते हैं। अगर आपसे पूछे मैक्सिमम एब्जॉर्प्टिव एरिया, अच्छा gallbladder का मेन फंक्शन क्या होता है, बाइल को स्टोर करना, उसको कंसंट्रेट करना। तो अगर आपसे पूछे maximum absorptive capacity पर सरफेस एरिया, तो वो कौन सा ऑर्गन है जो सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है पर सरफेस एरिया, तो वो gallbladder है। लेकिन ओवरऑल अगर बात करें सरफेस एरिया को हटा के, तो वो जूजिनम आपने देना होता है। तो पहला है गाल स्टोन। जो गाल स्टोन होती है तीन तरह के होती है, पिगमेंटेड होता है, कोलेस्ट्रॉल वाले होते हैं, तीसरा मिक्सड होते हैं। अगर आपसे सवाल पूछे कौन से ज़्यादा कॉमन होते हैं, तो आपका आंसर होगा मिक्स्ड। मिक्स्ड वाले काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, पिगमेंटेड और जो कोलेस्ट्रॉल वाले होते हैं, ओके। अच्छा, हेपेटोबिलियरी सिस्टम के अंदर एक आपने पढ़ना है डिजीज़, वो है गोनोरिया। गोनोरिया अगर पेरी हेपेटिक रीजन को इन्वॉल्व कर दे तो एक सिंड्रोम आ जाएगा जिसको बोलते हैं Fitz Hugh Curtis syndrome. Peri hepatic gonorrhoea को बोलते हैं Fitz Hugh Curtis syndrome, okay. तो जो gallbladder है, gallbladder में कोलीलिथियासिस है तो उसमें क्या होगा, बिलियरी कॉलिक पेन आपको देखने को मिलेगा। बाकी और दूसरे atypical symptom like nausea, vomiting, regurgitation आपको देखने को मिलती होती है, ओके। और इस एक इसमें कॉमन होता है फैट फर्टाइल फोर्टी वाली फीमेल में आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर गाल स्टोन की वजह से सब स्कैपुलर पेन होता है, राइट साइड का स्कैपुलर से नीचे वाला right sub scapular pain due to gall stone, तो उसको बोलते हैं बोस साइन बोलते होते हैं, ओके। तो ये तो हो जाएगा। बाकी गाल स्टोन का अटैक की वजह से कॉलिकी पेन आपको देखने को मिलता है। कॉलिकी पेन मेनली इंटेस्टाइन में आपको देखने को मिलता है, यूरेटर में देखने को मिलता है और gallbladder में आपको देखने को मिलता है। नॉर्मली पोस्ट प्रेंडियल होता है, फैटी मील लेने के बाद तकरीबन एक घंटे के बाद आपको देखने को मिलता होता है। क्लियर, ठीक हो गया।
और यहाँ पर जो इन्वेस्टिगेशन की जाती होती है मेनली वैसे डक्ट सिस्टम को देखने के लिए ईआरसीपी होती है और एमआरसीपी होती है। ज़्यादा अच्छी वैसे एमआरसीपी कर रहे हैं, लेकिन ईआरसीपी डायग्नोस्टिक और थेरापेटिक दोनों होती है। जो एमआरसीपी अगर टी टू वेटेड हो तो आपने रट्टा मार लेना world war two world war two यानी जो वाटर होता है अगर वो वाइट नजर आए तो जैसे वाटर क्या होता है बाइल, अगर आपको बाइल वाइट मिले तो उसका मतलब वो कौन सी इन्वेस्टिगेशन परफॉर्म की है, एमआरसीपी का T two weighted MRI perform किया हुआ है। एमआरआई बोलो एमआरसीपी बोलो एक ही काम होता है, ठीक है। तो जो अल्ट्रासाउंड होता है, अल्ट्रासाउंड से हम क्या क्या चीज़ें देखते हैं। अल्ट्रासाउंड से हम biliary colic sorry biliary calculi देख सकते हैं, gallbladder के और सीबीडी के साइज को देख सकते हैं, कितनी डायलेटेशन है, थिकनेस देखने को मिल सकती होती है। ओके, ठीक है, थिकनेस आपको देखने को मिल सकती है, कितनी थिकनेस हो तो आप इन्फ्लेमेशन लेबल करते हैं। I think three या पाँच, तीन मिलीमीटर से ज़्यादा का हो या पाँच मिलीमीटर से ज़्यादा का हो तो वो gallbladder के थिकनेस को हम देखते होते हैं। ओके, बाकी इन्फ्लेमेशन को देखते हैं, इसके अलावा स्टोन्स को देखते होते हैं। तो गाल स्टोन की क्या मैनेजमेंट होती है, पहले ऑब्जर्वेशन अगर एसिम्प्टोमेटिक, क्योंकि majority of the gall stone asymptomatic होते हैं। अगर सिम्प्टोमेटिक है तो मेडिकल थेरेपी करनी है, जिसमें कीनोडिऑक्सीकोलेट और उर्सोडिऑक्सीकोलेट होती है। जो कीनोडिऑक्सीकोलेट और उर्सोडिऑक्सीकोलेट होती है ये मेडिकल ट्रीटमेंट है। कब इस्तेमाल करते हैं, अब ये कोलेस्ट्रॉल को टारगेट करते हैं, तो अगर कोलेस्ट्रॉल स्टोन हो या दस मिलीमीटर से कम का हो या gallbladder बिल्कुल ठीक ठाक काम कर रहा है या एक्यूट फाइंडिंग नहीं है तो करते हैं। अगर अदरवाइज अगर सिम्प्टोमेटिक है तो आपने सर्जरी करनी होती है मेन, जिसमें वही ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका और कोलेसिस्टेक्टमी आपने करनी होती है। कुछ इन्वेस्टिगेशन क्या होगी, ब्लड एग्जामिनेशन करा लोगे, basic C B C, L F T और पेनक्रियाटिक एंजाइम एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस को रूल आउट करने के लिए, क्योंकि गाल स्टोन की वजह से एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस भी हो सकता है। ओके, ठीक हो गया। एल एफ टी क्यों करा लेंगे, क्योंकि ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस तो नहीं हो गया। ओके, बाकी एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड है, इसमें आपको अल्ट्रासाउंड मर्फी साइन मिलेगा जो कि इन्वेस्टिगेशन और चॉइस होती है। बाकी सिटी स्कैन एब्डोमेन है, सिटी अच्छा अल्ट्रासाउंड के अंदर आपको मर्सिडीज या मर्सिडीज बेंज साइन भी आपको देखने को मिलता होता है, और अल्ट्रासाउंड के अंदर आपको पोस्टीरियर अकॉस्टिक शेडो ये आपको देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ पे साउंड वेव पास नहीं हो रही। एमआरसीपी करा लोगे, और जो गोल्ड स्टैंडर्ड इन्वेस्टिगेशन होती है स्पेसिफिकली एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस के लिए तो वो हीडा स्कैन होती है, hepatobiliary iminodiacetic acid scan. Okay, पहले अल्ट्रासाउंड है फिर हीडा स्कैन होती है जो कि गोल्ड स्टैंडर्ड होती है, जो हंड्रेड परसेंट आपको कंफर्म करके बता देती है। ओके, अब जो डिलेड इसमें क्या मिलता है, ओके, जब हीडा स्कैन करवा लेंगे तो इसमें आपको gallbladder की एम्प्टाइंग अगर आपको डिलेड देखने को मिले, यानी डिलेड एम्प्टाइंग देखने को मिले तो उसका मतलब है ओके, यानी इसमें मिलता क्या है, इसमें डिलेड एम्प्टाइंग देखने को मिलती है gallbladder की। क्यों मिलती है, क्योंकि जो आइसोटोप है वो जमा नहीं हो पा रहा gallbladder के अंदर, क्योंकि स्टोन्स की वजह से ऑब्स्ट्रक्शन हुई है। मेनली वैसे एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस के लिए करते होती है इन्वेस्टिगेशन, तो आपकी ऑलरेडी हो जाएगी। ओके, तो ये आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं, अच्छा कोलिसिस्टेक्टमी में कार्बन डाइऑक्साइड इस्तेमाल होती है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड अगर आपने कुछ बचा ली लैप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी में तो वो डायफ्राम को रेडिएट करती है, राइट शोल्डर को पेन करवा देती है, और राइट सब स्कैपुलर पेन वो कि बहुत साइन होता है। नॉर्मली gallbladder के जो स्टोन होते हैं, गाल स्टोन होते हैं, वो कॉम्प्लिकेशन नहीं करवाते, लाइक जॉन्डिस नहीं करवाते होते, लेकिन अगर वो एक्सट्रिंसिक ऑब्स्ट्रक्शन करती है किसकी, कॉमन हेपेटिक डक्ट की, तो उसको बोलते हैं मिरेजी सिंड्रोम, उसकी वजह से क्या होगा, जॉन्डिस हो जाएगा। ओके, ठीक है। अच्छा, और इसके बाद आपने एक सीबीडी को अगर आप रिपेयर करते हैं, फॉर एग्जांपल ईआरसीपी से आपने स्फिंक्टरोटमी की है, तो आप क्या करते हैं, तकरीबन पाँच से लेकर दस दिन बाद या चौदह दिन बाद सर्जरी के आप क्या रखते हैं, टी ट्यूब रख देते हैं, टी ट्यूब टी ट्यूब रख देते हैं। ओके, टी ट्यूब रख देते हैं, और ओके, तो इसके बाद आप टी ट्यूब कोलेंजियोग्राम करते होते हैं। टी ट्यूब कोलेंजियोग्राम अगर नॉर्मल है तो आप दो हफ्तों के बाद निकाल लेते हैं टी ट्यूब को, लेकिन अगर आपको स्टोन रेजिडुअल स्टोन देखने को मिल रहा है कोलेंजियोग्राम में तो आप टी ट्यूब को रख देते हैं चार से लेकर छः हफ्तों तक, ताकि ट्रैक बन जाए और कोलिडोकोस को पास करके आप उसको निकाल ले बैठ के। वो मैं अगर एक्सप्लेन करूँगा, बस ये पॉइंट यहाँ पे आ गया। ओके, तो ऑलमोस्ट ये हो जाएगा। तो अब gallbladder की या गाल स्टोन की क्या कॉम्प्लिकेशन होती है? तीन तरह की कॉम्प्लिकेशन होती है। कुछ gallbladder के अंदर होती है, रट्टा मार लेना, पहले कोलिकी पेन होता है, फिर acute inflammation, chronic inflammation, cancer, empyema, mucocele perforation है, बाइल डक्ट के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है, एक्यूट इन्फ्लेमेशन पेनक्रियास की बाइल डक्ट की या कैंसर हो सकता है, और इंटेस्टाइन के अंदर गालस्टोन आइलियस। तो क्या क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है? gallbladder में biliary colic, acute cholecystitis, chronic cholecystitis, empyema, mucocele, perforation, gangrene और कैंसर हो सकता है। बाइल डक्ट के अंदर बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है, कोलेंजाइटिस, पेनक्रियाटाइटिस और कोलेंजियोकार्सिनोमा हो सकता है, और इंटेस्टाइन में गालस्टोन आइलियस है। I am sorry, थोड़ा बैकग्राउंड का शोर है, लेकिन सुबह के वक्त ऐसे ही होता है। ओके, तो ऑलमोस्ट ये हो जाएगा। अच्छा, एक एक होता है निस्बित सिंड्रोम या निस्बित सिम्पटम है, ये पेरिनॉक पेरिनोइड डिजीज में होती है। अब ये कौन सा डिजीज है इसको खुद गूगल कर लेना। ओके, अच्छा चलो, एक डिजीज है जिसका नाम है, अच्छा ये तो gallbladder तो हो गया, एक डिजीज है कैरोली डिजीज। कैरोली डिजीज क्या होता है? कॉन्जेनाइटल इंट्राहेपेटिक फाइब्रोसिस होती है। ओके, यानी क्या होती है? कॉन्जेनाइटल हेपेटिक फाइब्रोसिस होती है। इसके अंदर आपको डायलेटेड इंट्राहेपेटिक डक्ट देखने को मिलती है, फाइब्रोसिस होती है। ओके, फाइब्रोसिस की वजह से डक्ट डायलेटेड होती है, बाइल रुका रहेगा, बाइल रुका रहेगा तो लीवर के अंदर स्टोन बन जाएगा, उसकी इन्फेक्शन होगा। ट्रीटमेंट क्या होगा? एंटीबायोटिक और आपने सर्जरी करनी होती है। ठीक हो गया। ओके ओके, ये तो ऑलमोस्ट हो जाएगा। इसके अलावा एक ट्रायड होता है हीमोबिलिया के अंदर, जिसका नाम है सैंड ब्लूम ट्रायड। हीमोबिलिया, ओके, हीमोबिलिया का मतलब क्या है? बाइल में ब्लड आ रहा है, तो इसके क्या ट्रायड होता है? बिलिया, मतलब बिलिया जॉन्डस होता है, तो जॉन्डस, मेलिना और आपको पेन देखने को मिलेगा। एक ट्रायड होता है सेंट्स ट्रायड, सेंट्स ट्रायड। ओके, ठीक है, सेंट्स ट्रायड में क्या होता है? जीडीएच, गाल स्टोन, डायवर्टिकुलोसिस और हाइटल हर्निया, इन तीनों को मिला दो तो सेंट्स ट्रायड बनता है। अच्छा, गाल स्टोन की वजह से गाल स्टोन आइलियस होता है। अब मेरा आपसे सवाल है कि क्या ये मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन है या फिजियोलॉजिकल या फंक्शनल? फिजियोलॉजिकल तो होती नहीं है, फंक्शनल ऑब्स्ट्रक्शन है। इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन दो तरह की होती है, मैकेनिकल और फंक्शनल। तो बताना ये मैकेनिकल या फंक्शनल है, ये मैकेनिकल के अंदर आती है। अच्छा, गाल स्टोन आइलियस कब होगा? जब क्या होगा, इन्फ्लेमेशन की वजह से फिस्टुला बन जाएगा, कोलिसिस्टोड्यूडिनल फिस्टुला। ओके, और फिस्टुला की वजह से क्या होगा, स्टोन कहाँ चला जाएगा? राइट इलियक फोसा में चला जाएगा, आइलियम को बंद कर देगा, इलियोसिकल रीजन को बंद कर देगा, और वहां पे ट्रायड फॉलो होगा जिसका नाम है रिगलस ट्रायड। रिगलस ट्रायड में क्या होगा, फिस्टुला की वजह से बिलियरी सिस्टम में हवा आ जाएगी, हीमोबिलिया करेंगे, स्मॉल बाउल की ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी, और तीसरा क्या मिलेगा आपको, गाल स्टोन मिलेगा राइट इलियक फोसा के अंदर। कैसे पता लगेगा? सीटी स्कैन से पता लगेगा। ओके, ठीक हो गया, ऑलमोस्ट ये हो जाएगा। ओके, तो ऑलमोस्ट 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 अच्छा, जो 90 परसेंट जो गाल स्टोन्स होते हैं ना वो रेडियो ल्यूसेंट होती है एक्सरे के ऊपर, जबकि किडनी वाले रेडियो ओपेक आपको देखने को मिलते हैं, यानी एक्सरे से आपको डायग्नोस कर लेते हैं, अदरवाइज आपको अल्ट्रासाउंड कराना पड़ता है। अच्छा, कोलिसिस्टाइटिस में क्या होगा, राइट अपर क्वाड्रेंट का पेन होगा जो कि बैक की तरफ रेडिएट कर रहा होता है, और यहाँ पे मर्फी साइन देखने को मिलता है। मर्फी साइन क्या होता है कि राइट कोस्टल मार्जिन या राइट अपर क्वाड्रेंट को पाल्पेट करते हैं तो पेशेंट अपनी ब्रेथ को कैच कर लेता है, सिजेशन कर लेता है इंस्पिरेशन की, तो इंस्पायरेटरी अरेस्ट आपको देखने को मिलता है on palpation on right costal margin, तो उसको मर्फी साइन बोलते हैं। और gallbladder में हवा भी आ सकती है जिसको बोलते हैं एम्फिसीमेटस कोलिसिस्टाइटिस है। एम्फिसीमेटस कोलिसिस्टाइटिस इसका मोस्ट कॉमन काज क्या होता है? क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस होता है, यही जो गैस गैंग्रीन करवाता है। इसके लिए इन्वेस्टिगेशन और चॉइस क्या होती है? कॉन्ट्रास्ट इनहांस सीटी स्कैन होती है, सीटी स्कैन पे ज़्यादा अच्छे से नजर आती है। और इसका ट्रीटमेंट क्या होता है? इमरजेंसी कोलिसिस्टेक्टमी आपने करनी होती है। ऑलमोस्ट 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 ये हो जाएगा। ओके, अगर किसी पेशेंट को एक्यूट ए कैलकुलस कोलिसिस्टाइटिस है, ये तो कैलकुलस है स्टोन की वजह से, अगर एक कैलकुलस है जो कि हॉस्पिटलाइज सेप्सिस वाले पेशेंट में होता है तो आपने कोलिसिस्टोस्टमी करनी होती है। ओके, अच्छा यहाँ पे एक है strawberry gall bladder. Strawberry gall bladder किस केस में होता है? अगर कोलेस्ट्रॉल की डेपोजिशन हो गया है gallbladder की दीवार के अंदर तो उसको बोलते हैं कोलेस्टेरोलोसिस। ओके, अच्छा जो, जो यहाँ पर जो मोस्ट कॉमन जो कोलेस्ट्रॉल स्टोन होते हैं वो क्रिस्टलाइन कोलेस्ट्रॉल मोनोहाइड्रेट स्टोन होते हैं। ओके, अच्छा अच्छा gallbladder का जो कैंसर है मोस्ट कॉमन एडिनोकार्सिनोमा होता है, सी ए नाइनटी नाइन करवाते होते हैं, पुअर प्रोग्नोसिस होता है, इन्वेस्टिगेशन और choice contrast enhanced CT scan होता है, बायोप्सी नहीं करवाते क्योंकि कैंसर फैल जाता होता है। ट्रीटमेंट अगर टी वन ए है तो रेडिकल कोलिसिस्टेक्टमी आपने करनी होती है, टी वन बी या टी टू है तो रेडिकल कोलिसिस्टेक्टमी के बाद कीमो रेडिएशन करनी होती है। ओके, और लास्ट में क्या होता है? पेलिएटिव थेरेपी होती है। जो क्लोनॉर्किस होता है वो कोलेंजियोकार्सिनोमा करवाता है। ओके, इसके बाद एम्पाइमा है। एम्पाइमा, अच्छा एक बता दे तो अगर किसी पेशेंट को जॉन्डस भी और gallbladder का साइज बड़ा हुआ है, पालपेबल आपको gallbladder का साइज देखने को मिल रहा है, ओके, वैसे जॉन्डस छोड़ दो, पालपेबल gallbladder है लेकिन टेंडर है तो एम्पाइमा। अगर gallbladder टेंडर है नहीं है, टेंडर है तो एम्पाइमा, टेंडर नहीं है इनलार्ज है तो आपने एक लॉ को फॉलो करना फॉलो करना है, वो है कुर्वोजी लॉ। कुर्वोजी लॉ ये कहता है कि जो gallbladder है वो गाल स्टोन्स की वजह से इम्पाल्पेबल होता है। अगर स्टोन बाइल डक्ट के अंदर है तो उसकी वजह से तो इम्पाल्पेबल होता है क्योंकि फाइब्रोसिस की वजह से ग्लैंड का साइज काफी छोटा हो जाता है, gallbladder का साइज छोटा हो जाता है। लेकिन अगर मलिग्नेंट ऑब्स्ट्रक्शन है तो gallbladder का साइज आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। मलिग्नेंट ऑब्स्ट्रक्शन के अंदर क्या आ सकता है बताओ? कैंसर ऑफ हेड ऑफ पेनक्रियास और कोलेंजियोकार्सिनोमा, दोनों को डिफरेंशिएट करने के लिए कॉन्ट्रास्ट इनहांस सीटी स्कैन कराते हैं। अगर नेगेटिव मिल जाए तो कोलेंजियोकार्सिनोमा, अगर पॉजिटिव मिल जाए तो कैंसर ऑफ हेड ऑफ पेनक्रियास आ जाएगा। ओके, समझ आ गया होगा। एम्पाइमा ऑफ gallbladder के अंदर कोलिकी पेन देखने को मिलता है और चार टी देखने को मिलते हैं। एम्पाइमा यानी एम्पाइमा क्या होता है? पस आइमा इमा जमा हुआ हुई है, पस की जमा हुई हुई है। ओके, फोर टी में आपको देखने को मिलते होते हैं। gallbladder पस से भरा पड़ा है। ओके, तो एक टैकीकार्डिया होता है। एम्पाइमा क्या होता है? किसी क्लोज कैविटी में पस का भरना, उसको बोलते हैं एम्पाइमा बोलते हैं। जबकि एक सर्कमस्क्राइब कलेक्शन होती है उसको हम एब्सेस कहते होते हैं। चार टी क्या होते हैं? टैकीकार्डिया देखने को मिल सकता है, टॉक्सिसिटी देखने को मिल सकती है, बंदा बीमार नजर आ रहा होता है, टेम्परेचर फीवर देखने को मिल सकता है, टेंडर मैस देखने को मिलेगा, gallbladder पस से भरा हुआ होगा। बाकी इनिशियल मैनेजमेंट तो आपके ऑलरेडी यही होती है। मेन ट्रीटमेंट क्या होगा? पस को ड्रेन करना, जिसको बोलते हैं परक्यूटेनियस कोलिसिस्टोस्टमी और डेफिनेटिव कोलिसिस्टेक्टमी है। अब कोलिसिस्टेक्टमी से पहले प्री ऑपरेटिव या पेरी ऑपरेटिव मैनेजमेंट क्या होगी, क्या क्या इन्वेस्टिगेशन कराएगी? हर पेशेंट में सीबीसी कराते होते हैं, एलएफटी आरएफटी कराते हैं, कोआगुलेशन प्रोफाइल कराते हैं, PT INR, chest x-ray ECG कराते हैं कि मेडिकली अनफिट तो नहीं है, एंटीबायोटिक प्रोफाइलैक्सिस देते हैं। यहाँ पे सेकंड जनरेशन को सेफलोस्पोरिन है। डीवीटी के प्रोफाइलैक्सिस कराएंगे क्योंकि थोड़ा बहुत कहीं ऐसा ना हो कि डीवीटी हो जाए, बेड रेस्ट है तो हेपेरिन देती है, स्टॉकिंग्स देती है, इन्फॉर्म कंसेंट लेती है। अब जो कोलिसिस्टेक्टमी होती है दो तरह की होती है, एक ओपन कोलिसिस्टेक्टमी होती है, लैप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी होती है। आजकल कौन सी कोलिसिस्टेक्टमी परफॉर्म की जाती है, वो होती है लैप्रोस्कोपिक होती है, लेकिन ओपन भी हो जाती है। तो स्टेप्स पढ़ लेते हैं, दोनों के अंदर जनरल एनेस्थीसिया देते हैं। ओपन कोलिसिस्टेक्टमी में incision right costal sub costal incision दिया जाता है, इसको को, कोचर इंसिजन कहते हैं। कोचर इंसिजन आपने थायरॉइडेक्टमी में भी, भी पढ़ना है, ठीक है। जो राइट सब कोस्टल या कोचर इंसिजन होता है वो कोस्टल मार्जिन के सब कोस्टल मतलब इससे नीचे दिया जाएगा और ये मिड लाइन से एक्सटेंड करता हुआ जाएगा नाइन्थ कोस्टल कार्टिलेज तक। ओके, इंसिजन दिया, कौन कौन से लेयर को आपने काउंटर करना होता है, ये हमने एनाटॉमी के अंदर पढ़ा हुआ है। सबसे पहले क्या होती है, स्किन होता है, फिर सबकुटेनियस टिश्यू आपको देखने को मिलता होता है, फिर एंटीरियर रेक्टस शीथ है, gallbladder और स्प्लीन में यही होता है, एंटीरियर रेक्टस शीथ, फिर रेक्टस एब्डोमिनस मसल आ जाएगा जिसको आपने ट्रांसवर्सली डिवाइड करना है, ठीक है, साइड पे हटा देना, उसको काटना नहीं है। फिर आपने क्या करना है, रिट्रैक्टर अप्लाई करने हैं, एक्सपोजर करना और रिट्रैक्टर अप्लाई करने हैं। जो पैक्स होते हैं, पैक्स पैक्स तीन जगह पे अप्लाई करने हैं, एक कोलोन का हेपेटिक फ्लेक्सर, डुओडिनम और लेसर ओमेंटम। ओके, एच डी एल से रट्टा मार लो, हेपेटिक फ्लेक्सर, डुओडिनम और लेसर ओमेंटम, इस पर आपने पैक्स लगाने होते हैं। फिर आपने gallbladder को एक्सपोज कर लिया, फिर आपने gallbladder को निकालना है। चौथा स्टेप क्या होगा, gallbladder की डाइसेक्शन है। सबसे पहले आर्टरी या ड्यूअल फोर्सेप्स gallbladder के इन्फंडिबुलम के ऊपर अप्लाई करते होते हैं। ओके, और फिर पेरिटोनियम को डिवाइड कर लेंगे। फिर हम पहुंच जाएंगे कैलो ट्रायंगल के अंदर, जो कि cystic duct, common hepatic duct और इंफीरियर सरफेस और लीवर के दरमियान होता है। आपने फैट को निकाल दिया कैलो ट्रायंगल के, कैलो ट्रायंगल के अंदर सिस्टिक डक्ट है, उसको आपने लाइगेट और कर लिया और डिवाइड कर लिया। फिर आपने सिस्टिक आर्टरी को डिवाइड कर लिया, लाइगेट कर लिया। फिर gallbladder को आपने डाइसेक्ट कर लिया। फिर आपने इसको रिवर्स ऑर्डर में ठीक करना है, पहले हीमोस्टेसिस को, ब्लीडिंग तो नहीं हो रही, ड्रेन लगा देना कोई पस वगैरह के लिए। फिर आपने पेरिटोनियम को ट्रांसवर्स एब्डोमिनस मसल को आपने ओके बंद कर लिया। ओके, फिर रेक्टस मसल को अप्रोक्सीमेट कर लिया, रेक्टस शीथ को बंद कर लिया और इंसिजन को आपने दो लेयर से क्लोज कर लिया। तो ये ओपन कोलेसिस्टेक्टमी है। जो क्लोज्ड सॉरी लैप्रोस्कोपिक होती है, इसमें जीए दिया, सुपाइन पोजीशन बनाई है। अब लैप्रोस्कोपिक में आपने चार पोर्ट्स इंसर्ट करनी होती है। सबसे पहले आपने एब्डोमेन में एंटर होना है, तो आपने नीमोपेरिटोनियम क्रिएट करेंगे। नीमोपेरिटोनियम के लिए आप गैस कौन सी यूज करते हैं, वो होती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है, और जो टेक्निक होती है वो वेरिस नीडल है, क्लोज नीडल है। सबसे पहला पोर्ट होगा टेन मिलीमीटर पोर्ट, बहुत बड़ा पोर्ट, टोटल चार पोर्ट करने का, दस दस पाँच पाँच। दस मिलीमीटर पोर्ट अम्बिलिकस में होगा, यहाँ पे कैमरा डाला गया। दस मिलीमीटर का पोर्ट एपिगैस्ट्री में होगा, ये सर्जन का राइट हैंड के लिए होता है। एपिगैस्ट्री में क्यों होता है, राइट हैंड के लिए होता है। ओके, फिर दो पाँच पाँच मिलीमीटर के हो गया राइट सब कोस्टल, ओके राइट सब कोस्टल पे, ठीक है, राइट सब कोस्टल बॉर्डर पे दो पाँच मिलीमीटर के पोर्ट्स करते हैं। राइट हैंड के लिए सर्जन का वो था हमारा एपिगैस्ट्रियम वाला, जो राइट सब कोस्टल में आपका एक लेफ्ट हैंड के लिए और ग्रास्प फोर्सेप्स के लिए दो पोर्ट्स क्रिएट कर लिया। पेशेंट के ट्रेंडेलनबर्ग पोजीशन कर लिया, फिर gallbladder को एक्सपोज करना है, फंडस को आपने एक्सपोज कर लिया, लीवर को सेपरेट कर लिया, केयरफुल डाइसेक्शन किया, फैट को निकाला, सिस्टिक आर्टरी को लाइगेट किया, डक्ट को लाइगेट कर लिया, डिवाइड कर लिया, gallbladder को आपने कॉटरी डाइसेक्शन से रिमूव कर लिया, फिर gallbladder को आपने अम्बिलिकल पोर्ट से निकाल दिया। फिर इसके बाद आपने क्या करना, राइट अपर राइट अपर क्वाड्रेंट को इरिगेट किया, आपने ड्रेन श्रेन लगा लिया, आपने बैठ के कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल लिया, ठीक है, अम्बिलिकल फेशिया को क्लोज किया सूचर से, और फिर आपने स्किन को क्लोज कर लिया। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये स्टेप्स हो गया। ओके, ठीक है। अच्छा हम्म, अब यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स कर लेते हैं, ऑलमोस्ट ये हो जाएगा। अब एक होता है कोलेडोकल सिस्ट होती है, कोलेडोकल सिस्ट, ओके, जो टाइप फाइव होती है उसको, जिसमें इंट्रा हेपेटिक सिस्टम की डायलिटेशन होती है तो उसको कैरोली डिजीज कहते हैं। ओके, जो कोलेडिकल सिस्ट क्या होती है, इंट्रा हेपेटिक बिलियरी सिस्टम, उसकी डायलिटेशन को बोलते हैं। वैसे एक्स्ट्रा या इंट्रा, इन दोनों की डायलिटेशन को बोलते हैं। उसकी कॉम्प्लिकेशन क्या होती है, कोलेंजियोकार्सिनोमा हो सकता है। कोलेंजियोकार्सिनोमा एक तो क्लोनॉर्किस की वजह से हो सकता है, दूसरा कोलेडोकल सिस्ट की वजह से आपको देखने को मिल सकता है। ओके, अब इसकी पांच टाइप होती है। जो फ्यूजीफॉर्म डायलिटेशन है मोस्ट कॉमन यही होती है, या सीबीडी डायवर्टिक, ओके, सीबीडी डायवर्टिकुलम है वो टाइप टू आ जाएगा। ओके, या तीसरा पेनक्रियाटिक सिस्ट है या सील है, न्यूमेटोसील है। चौथा इंट्रा या एक्स्ट्रा की डायलिटेशन, और पांचवें में सिर्फ इंट्रा की है जिसको बोलते हैं कैरोली डिजीज। पर इनिशियल अल्ट्रासाउंड और इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस एमआरसीपी होती है। जो कैरोली डिजीज होती है इसमें आपको कंट्रास्ट इनहांस सीटी स्कैन के अंदर सेंट्रल डॉट साइन देखने को मिलता है। ट्रीटमेंट क्या होगा आपका, लीवर ट्रांसप्लांट होगा। लेकिन बाकी सबके अंदर क्या होगा, सिस्ट की एक्सीजन करनी है और रो एक्स एन वाई हेपेटोजेजुनोस्टमी आपने परफॉर्म करनी होती है। ओके, कोलेंजियोकार्सिनोमा के अंदर आपका जॉन्डिस किस तरह का होता है, पेनलेस होता है लेकिन प्रोग्रेसिव होता है, पेनलेस होता है और प्रोग्रेसिव होता है। मैंने शायद यहाँ पर पेनक्रियास वाले में मैंने बताया था। ओके, प्रोग्रेसिव ऐसे कैंसर में आपको देखने को मिलता है। ओके, पेनलेस प्रोग्रेसिव कैंसर में होता है। एक होता है पेरी एम्पुलरी कैंसर, जिनके लिए विपल्स प्रोसीजर कहते हैं। पेरी एम्पुलरी यानी एम्पुलर वाले एरिया को सराउंड करने वाला, इसमें एम्पुलरी कार्सिनोमा आ जाएगा, cancer of head of pancreas, distal cholangiocarcinoma और डुओडेनल कार्सिनोमा। बीडी से भी रट्टा मार सकते हो आप। ओके, ठीक है, ऑलमोस्ट ये आ जाएगा। ओके, अच्छा, यहाँ पर लैप्रोस्कोपिक कोलेसिस्टेक्टमी की मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या है, सीबीडी डैमेज हो जाएगी जिसकी वजह से बाइल लीक हो जाएगा। बाइल लीक होने की वजह से मैस बन जाएगा, उसको बिलियोमा कहते हैं। इसमें पेन और फीवर आपको देखने को मिलता होता है। ओके, इसमें क्या क्या ट्रीटमेंट होगा, अल्ट्रासाउंड गाइडेड परक्यूटेनियस ड्रेनेज करनी होती है। ओके, और इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस ईआरसीपी होता है। और इसकी क्लासिफिकेशन होती है सीबीडी की डक्ट इंजरी की, जिसको बोलते हैं स्ट्रासबर्ग क्लासिफिकेशन। स्ट्रासबर्ग में क्या होता है, ओके, जो टाइप ए होती है उसमें सिस्टिक डक्ट लीक करती है। ओके, जो बी एंड सी है इसमें अबेरेंट डक्ट क्लिपिंग आपको देखने को मिलती है। डी के अंदर लैटरल इंजरी होती है सीबीडी की, और जो ई वाली होती है उसमें सर्कमफरेंशियल, ओके, सर्कमफरेंशियल इंजरी आपको देखने को मिलती होती है। बस एक बात रट्टा मार लेना, जो मोस्ट कॉमन होती है सीबीडी इंजरी में वो सिस्टिक डक्ट की लीकेज हो सकती है, आपको देखने को मिल सकती है। ओके, मोस्ट कॉमन होती है। इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, कंजर्वेटिव होता है और अल्ट्रासाउंड गाइडेड ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं, ड्रेनेज आप कर सकते हैं बिलियोमा की, ultrasound guided percutaneous drainage. B and C के अंदर अबेरेंट बाइल डक्ट इंजरी होती है, डी के अंदर लैटरल होती है और ई के अंदर सर्कमफरेंशियल आपको देखने को मिलती है। ओके, अच्छा, जो मोस्ट कॉमन जो क्लासिफिकेशन होती है ना किसी भी चीज़ की, वो जो मोस्ट कॉमन होती है वो टाइप वन होती है, लाइक कोलेडोकल सिस्ट टाइप वन, फ्यूजीफॉर्म ये ज़्यादा कॉमन होती है, हाइटल हर्निया टाइप वन स्लाइडिंग वाला ज़्यादा कॉमन होता है, गैस्ट्रिक अल्सर वाला, ओके, टाइप वन, वैसे टाइप वन क्या वो वाला डुओडेनल अल्सर होता है, फिस्टुला एनो वो भी टाइप वन का ज़्यादा कॉमन होता है, और पोस्टीरियर यूरेथ्रल वाल्व ये भी टाइप वन का आपको ज़्यादा देखने को मिलता होता है। कैरोली डिजीज के अंदर मल्टीपल इंट्राहेपेटिक डक्ट की डायलिटेशन देखने को मिलती है, लीवर ट्रांसप्लांटेशन करते हैं। और इसमें कोलेडोकल ट्रायड भी आता है। कोलेडोकल ट्रायड में क्या होगा, पेन होगा, जॉन्डिस होगा और लंप आपको देखने को मिलेगा। पेन और जॉन्डिस तो कंफर्म है, लंप आपको देखने को मिल सकता है। इन्वेस्टिगेशन चॉइस एमआरसीपी होती है। ओके, ठीक है।
और टाइप फोर ए और टाइप फाइव में लिवर बायोप्सी और ट्रांसप्लांटेशन आप करते होते हैं मेन, ठीक है, ओके, ऑलमोस्ट ये हो जाएगा। अब सीबीडी में स्टोन में आ जाते हैं, पेन राइट अपर क्वाड्रेंट में होगा और जॉन्डस होगा, और हमेशा कोई ना कोई स्टोन की फाइंडिंग मिलेगी। स्टोन की फाइंडिंग क्या होगी, अल्ट्रासाउंड के अंदर सीबीडी की डायलिटेशन होगी और अकॉस्टिक शेडो होगी, ठीक है। कोर्वोजियल ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका कि पेनलेस पाल्पेबल gallbladder वाले में जॉन्डस है तो उसका cause of jaundice malignant tumour की वजह से है, ना कि सीबीडी स्टोन की वजह से है। इन्वेस्टिगेशन सीबीसी जिसमें ल्यूकोसाइटोसिस होगा, अल्ट्रासाउंड जिसमें डायलेटेड सीबीडी होगा और इसके अलावा अकॉस्टिक शेडो मिलेगा gallbladder के स्टोन का। ईआरसीपी डायग्नोस्टिक और थेरापेटिक होती है, एमआरसीपी भी कर सकते हैं। एलएफटी के अंदर ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डस देखने को मिलेगा, बिलिरुबिन ईएलपी, अगर अमाइलेज और लाइपेज का भी मिले तो गाल स्टोन पेनक्रियाटाइटिस है, ओके। और अगर किसी की कोलिसिस्टेक्टमी हो गई है that means के gallbladder तो है नहीं, तो स्फिंक्टर ऑफ ओडी डिसफंक्शन आपको देखने को मिल सकता होता है, ओके। ट्रीटमेंट के अंदर क्या होगा, ट्रीटमेंट वही है जो ऑलरेडी सारा बता चुका हूँ, एम्पीसिलिन साल्बेक्टम इस्तेमाल करते हैं या एम्पीसिलिन या टेजोबैक्टम। स्पेसिफिक है वो एंडोस्कोपिक पेपिलोटमी विद स्फिंक्टरोटमी और स्टोन को निकालते होती है। और इसके अलावा पीटीसी से आप कोलेडोकोस्कोपी भी कर सकते हैं या कोलेडोकोटमी करते हैं और टी ट्यूब इंसर्ट कर देते हैं। अब टी ट्यूब जो डालते हैं ना वो पोस्ट ऑपरेटिव डालते होते हैं, सात से लेकर दस दिन के बाद डालते हैं, वैसे फोर्टीन डेज लिखा हुआ है। और अगर नॉर्मल है तो निकाल लेते हैं। अगर आपको स्टोन मिल गया, रेजिडुअल स्टोन है जो कुछ बच गया है, तो आपने इसको चार से लेकर छः हफ्तों तक डालना है ताकि ट्रैक बन जाए और हम इसको कोलेडोकोस्कोप डाल के पास कर ले। बास्केट कौन से इस्तेमाल करते हैं, डोरमिया बास्केट है। जो हाइलर कोलेंजियो कार्सिनोमा होता है ना, हाइलर वाला, तो वो उसको ग्लैट्स्किन ट्यूमर कहते हैं। एक्यूट कोलेंजाइटिस है, शार्को ट्रायड और रेनॉल्ड पेंटाड होता है, लाइक फीवर, जॉन्डस और राइट अपर क्वाड्रेंट पेन, ये शार्को ट्रायड है। और अल्टर्ड मेंटल स्टेटस और शॉक ऐड कर दो तो यह बन जाएगा रेनॉल्ड पेंटाड बन जाएगा, ओके। ऑलमोस्ट ये तो सारा हो जाएगा, ट्रीटमेंट भी सबका सेम है। अच्छा, यहाँ पर एक होती है एक बिस्मथ कोरिलेट क्लासिफिकेशन होती है हाइलर स्ट्रक्चर की, ओके, हाइलर स्ट्रक्चर की, हाइलर स्ट्रक्चर की जो कि कोलेंजियो यानी कोलेंजियो कार्सिनोमा में जो हाइलर स्ट्रक्चर वो किस जगह पे हो सकता है, ओके। टाइप वन इसमें अवे फ्रॉम द हाइलम है, टाइप टू में at the level of hilum है, टाइप थ्री में इंटैक्ट कॉन्फ्लुएंस है, टाइप फोर में क्या होगा, ओके, टाइप फोर में डिस्ट्रॉयड कॉन्फ्लुएंस है, यानी बाइल डक्ट डैमेज हो गई है। ये कोलेंजियो कार्सिनोमा में हाइलर स्ट्रक्चर की क्लासिफिकेशन होती है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट खत्म हो गया।